नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सबका Books wale Bhaiya पे। मैंने पिछले वीडियो में जो एक हफ्ता पहले पब्लिश हुआ था, मैंने एक वादा किया था कि मैं अगले हफ्ते एक बहुत ही खास शख्स की या खास लेखक की किताबों की बात करूंगा। और जी हाँ, आज मैं उसी के अनुसार इस वीडियो को यूट्यूब पर डाल रहा हूँ। खास बात यह है कि आज 19 फरवरी है और आज इन्हीं मशहूर लेखक का जन्मदिन है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ Hindi crime fiction के अनक्राउंड किंग बेताज बादशाह Surendra Mohan Pathak ji की। आज Surendra Mohan Pathak ji का तिरासीवां जन्मदिन है। ही टर्न्स 83 टुडे। और आज के दिन सबसे पहले पाठक जी मैं आपको जन्मदिन की शुभकामनाएं देता हूँ। आप खुश रहें, स्वस्थ रहें, लंबी आयु जिएं और ऐसे ही खूब किताबें लिखते रहें। तो सबसे पहले पाठक जी के बारे में जो लोग नहीं जानते, जैसा मैंने कहा, वैसे तो मेरे को नहीं लगता कि भारत में कोई ऐसा होगा जो नहीं जानता होगा। Hindi crime fiction के अनक्राउंड किंग माने जाते हैं। उन्होंने 300 से अधिक नॉवल लिखे हैं। जी हाँ, 300 से अधिक नॉवल उनके बनाए हुए कैरेक्टर्स सुनील, विमल, सुधीर, ये बहुत बहुत प्रसिद्ध हैं। खास तौर पर सुनील और विमल। और पाठक जी करीब करीब 60 साल या शायद उससे भी थोड़ा सा ज़्यादा से लिख रहे हैं। और जी हाँ, 300 नॉवल लिखने वाले ये मैं कहूँगा रेयर लेखक हैं जो इस दुनिया में, जिन्होंने इतनी सारी किताबें लिखी हैं। और आज मैं जिन Books की बात कर रहा हूँ वो पाठक जी की आत्मकथा है। जी हाँ, ये पाठक जी की आत्मकथा है जो 3 खंडों में विभाजित है। तो लगभग 1200 पेज की ये पाठक जी की आत्मकथा है। इसका पहला भाग है ना बैरी ना कोई बेगाना। इसका दूसरा भाग है हम नहीं चंगे बुरा ना कोई। और तीसरा जो आखिरी भाग है वो है निंदक नेड़े रखिए। तो तीनों ही किताबें पाठक जी के निस्संदेह जीवन की बात करती हैं। और Books के बारे में बात शुरू करने से पहले एक बात बताना चाहूँगा कि इंग्लैंड के मशहूर लेखक रहे हैं जॉर्ज बर्नार्ड शॉ। उनको एक बार किसी ने आत्मकथा लिखने की सलाह दी, तो उन्होंने कहा था कि मैं गांधी नहीं हूँ कि अपनी आत्मकथा लिख दूँ, मेरे में सच बोलने का साहस नहीं है। तो देखिए, और ये बात सच भी है कि अपने जीवन को सच्चाई ईमानदारी से बता पाने का साहस बहुत कम लोग ही कर पाते हैं। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि पाठक जी एक ऐसे व्यक्ति हैं जो अपने जीवन से जुड़ी तमाम बातों को बिना किसी सेकंड थॉट के बहुत ओपनली जनता के सामने रखते हैं। यदि आपने उनके इंटरव्यूज़ देखे होंगे जो यूट्यूब पे अवेलेबल हैं, तो एक बहुत ही, मैं कहूँगा जो मेरा तजुर्बा है कि बहुत ही एक ईमानदार किस्म के व्यक्ति हैं जो सच को सच की तरह बोलते हैं और पॉलिटिकली करेक्ट होने में बिलीव नहीं करते। और निस्संदेह उनकी ऑटोबायोग्राफी, उनकी आत्मकथा जो मैंने कहा कि 3 खंडों में है, उसमें बात झलकती है। तो अगर हम पहली बुक की बात करें, ना बैरी ना कोई बेगाना, तो ये पाठक जी के इनिशियल ईयर्स के बारे में बताती है, उनके बचपन से लेकर उनकी युवावस्था के बारे में। और जैसा कि हम जानते हैं, 1940 में पाठक जी का जन्म अविभाजित भारत में हुआ था। विभाजन के बाद बहुत से रिफ्यूजीज़ की तरह वो भी हिंदुस्तान, इंडिया आए अपने फैमिली के साथ, अपने माता-पिता बहनों के साथ। और ये पहला पार्ट पढ़ के आपको ऐसा लगेगा जैसे 1940 1950 के भारत में है। जी हाँ, क्योंकि उन्होंने अपनी बचपन की बातों का बहुत एक डिटेल में डिस्क्रिप्शन दिया है। उन्होंने एक बहुत छोटे छोटे जो उनके अनुभव रहे हैं उस समय का भारत कैसा था, सबसे पहले तो पार्टीशन से वो उभर के कैसे आए, उनके पिता कहाँ नौकरी करते थे, वो स्कूल में जाते थे, किस तरह के व्यक्ति थे, तो किस तरह की आप समझिए सामाजिक संरचना रही होगी 1940, 50, 60 के दशक में भारत में। यदि आपने अपने कभी एल्डर्स से सुना होगा कि उस समय की व्यवस्था कैसी थी, कैसा था हमारा देश, कैसी थी दिल्ली, तो जी हाँ, ऐसे बहुत से आपको नगेट्स इस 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 बुक में मिलते हैं। और जैसा मैंने कहा, पाठक जी काफ़ी डिटेल में उन चीज़ों को डिस्क्राइब करा है, तो एक आपको बहुत अच्छी फीलिंग ना सिर्फ लेखक के जीवन के बारे में, बल्कि मैं कहूँगा कि उस समय के बारे में भी एक एक आपको चीज़ें मिलती हैं जानने को कि कैसे दुनिया चलती थी उस वक्त, या कैसे भारत चलता था। और इसमें एक ध्यान देने वाली बात है, यदि आप पाठक जी को पढ़ते हैं तो पाठक जी हमेशा डायलॉग पर जोर देते हैं अपनी Books में लिखने पे, वो डिस्क्रिप्शन ज़्यादा डायलॉग्स पे देते हैं। और यही बात उन्होंने इनकी ऑटोबायोग्राफी में भी रही है। उन्होंने बहुत पुराने पुराने इंसिडेंट्स जो हैं उन्होंने डायलॉग के थ्रू ही बताए हैं कि कैसा कन्वर्जेशन रहा लोगों के बीच, उनके दोस्तों, उनके पेरेंट्स के के बारे में, उनके फैमिली के बारे में, बहुत सी बातें जो हैं वो डायलॉग्स के थ्रू हैं। इसमें हमें कुछ खास बातें पता चलती हैं कि कैसे उनकी लेखकीय जीवन की शुरुआत हुई, कैसे उनको किताबें पढ़ने का चस्का लगा। और एक बात आपको पता चलेगी कि एक और हिंदी के जाने माने लेखक वेद प्रकाश काम्बोज भी उनके दोस्त थे। इनफैक्ट वो सेम स्कूल में पढ़े थे और जैसे कि बताते हैं कि एक ही क्लास में एक ही बेंच पर वो वो बैठते थे वेद प्रकाश काम्बोज जी के साथ। इसके अलावा किसकी उन्होंने शादी करी जो कि खुद एक जाने माने लेखक रह चुके ओम प्रकाश शर्मा। ऐसी तमाम बातें, जैसा मैंने कहा कि बहुत डिटेल में वो <clears throat> उन्होंने इन चीज़ों को बताया है। तो अगर एक पुराने भारत को, पुराने भारतीय समाज को जानने की इच्छा है तो आपको निस्संदेह इस इस बुक में बहुत मिलेगा। दूसरी और तीसरी Books पर जब हम आते हैं, हम नहीं चंगे, बुरा न कोई और निंदक नेड़े रखिए, तो इसमें अगेन देखिए कई बातें सामने आती हैं। अपने वर्किंग लाइफ में, अपने लेखकीय जीवन में हम कुछ बातें पाएंगे। उन्होंने एक तो बहुत से कॉन्टैक्ट्स, रिलेशंस बनाए, बहुत से लोगों से दोस्ती करी, बहुत से संबंध लोगों से दुनिया से बनाए। तो यहाँ आपको एक पल को शायद थोड़ी सी हैरानी भी होगी कि जो व्यक्ति जॉब भी करता था और जो व्यक्ति लिखता भी था, उन्होंने वो इतने सोशल रहे हैं। तो ये बात मैं तो कहूँगा अपने आप में काबिल तारीफ है कि इतने एक बिजी स्केड्यूल होते हुए उन्होंने इतने रिश्ते निभाए। और जैसा कि मैंने कहा कि मेरा जो अपना तजुर्बा रहा है पाठक जी के इंटरव्यूज देख के, बहुत ही शरीफ व्यक्ति रहे हैं, बहुत ही सीधे व्यक्ति रहे हैं, जिनमें मुझे ऐसा नहीं लगा कोई छल कपट वाली भावना रही। और आप बुक पढ़ के देखेंगे कि कैसे आपको एक लेसन मिलता है, कैसे दुनिया में लोग फ़ायदा उठाते हैं और उन्होंने बहुत स्पष्ट रूप से सब कुछ लिखा हुआ है। किस तरह के दोस्त उनके रहे, कुछ अच्छे रहे, कुछ वो भी रहे जो उनको लगा कि सिर्फ उनका फ़ायदा उठाते हैं या कुछ उन्होंने अच्छे बनकर उनके साथ गलत भी करा। पाठक जी ने ये लिखने में जहाँ उनको गलत लगा कोई कसर नहीं छोड़ी और अपनी गलतियाँ गिनाने में भी, अपनी कमियाँ गिनाने में भी कभी कसर नहीं छोड़ी। तो एक तरह से एक लेसन आपको मिलता है कि ज़माने, उस ज़माने में भी लोग ऐसे थे जो कहीं ना कहीं अच्छे लोगों का फ़ायदा उठाते थे। लेकिन जो सबसे खास बात आपको इस बुक से पता चलती है, जो मैं कहूँगा कि हर भावी लेखक को पढ़नी चाहिए। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि अपने 60 साल के लेखन राइटिंग के करियर में पाठक जी ने 50 से ज़्यादा प्रकाशक यानी कि पब्लिशर बदले हैं। जी हाँ, और पब्लिशर्स के साथ उनका एक ऐसा, आप उसको बैर कहिए, खराब किस्मत कहिए या एक जो जो भी आप नाम दें, लेकिन हाँ, जैसा कि वो हम जानते हैं, उन्होंने अपने इंटरव्यूज में कई बार इस बात को दोहराया कि कैसे वो कुछ वे में पब्लिशर्स की कुछ नीतियों के खिलाफ रहे हैं और कैसे कई अपने कई पब्लिशर्स ने उनको टाइम पे पैसे नहीं दिए तो कुछ ने बिल्कुल ही नहीं दिए, कई पब्लिशर्स के साथ उनका मुकदमा तक चला और कैसे उन्होंने सेटलमेंट्स करी। तो अपने लेखकीय जीवन में जैसे उनके नॉवेल्स वगैरह से ज़्यादा, क्योंकि सुनील विमल को तो जो उनको पढ़ता है हर कोई जानता है कि sunilseries vimalseries, उन्होंने क्या क्या आप समझिए कि फेजेस देखे, उन्होंने क्या क्या मुसीबतें देखी, समस्याएँ देखी और क्या क्या उनका निवारण करा। तो मैं इसलिए एक बात ज़रूर कहूँगा कि वैसे तो सबको ही, लेकिन खास तौर पर भावी लेखकों को ये किताबें ज़रूर पढ़नी चाहिए, क्योंकि आपको पता चलेगा कि उस टाइम पब्लिशिंग की दुनिया कैसी थी और आज अगर आप पब्लिशर से आपका वास्ता पड़ रहा है, इसका कहने का मतलब ये नहीं कि सारे पब्लिशर्स ख़राब हैं और बहुत अच्छे भी हैं और वो खुद भी पब्लिश कराते हैं बुक्स, लेकिन हाँ कि क्या क्या दिक्कतें, क्या क्या चैलेंजेस आते हैं। दूसरी सबसे बड़ी बात जब आपको पता चलेगी कि पाठक जी की जब आप बातें सुन उस पर पढ़ते हैं, उनके जो संस्मरण रहे हैं, आपको ऐसा लगेगा जैसे आप अपने जैसे ही किसी व्यक्ति के बारे में पढ़ रहे हैं। तो पाठक जी कुछ भी ऐसे ओवर the top नहीं लिखते, कुछ भी अपने को बहुत यूनिक या बहुत महान बना दिखाने की उन्होंने कहीं कोशिश नहीं करी इस किताब में। उन्होंने अपना जीवन जैसा उन्होंने जीवन जिया है बिल्कुल वैसे का वैसा आपके सामने अपनी तीन किताबों में रखा है। तो मेरा मानना है कि कोई भी व्यक्ति किसी भी एज ग्रुप का, किसी भी व्यवसाय का इसको पढ़ेगा तो एक एक कनेक्शन जो है पाठक जी के साथ ज़रूर फील करेगा कि हाँ, मेरी ज़िंदगी भी किसी न किसी मायने में इनके इनके जैसी है। और जैसा मैंने कहा बहुत मिलनसार वो वो रहे हैं, उनके तमाम ऐसे आ, उनके पढ़ने वाले हैं जो उनके दोस्त बने हैं, जिनके साथ उनका आना जाना रहा, घूमना रहा, उनको उन्होंने घर पर न्योता दिया। तो ऐसी ऐसी चीज़ें आपको एक बहुत ही मैं कहूँगा कि एक डाउन टू अर्थ व्यक्ति के जीवन के बारे में जानने को मिलती हैं। हाँ, ये बुक, एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा कि ये बुक उतनी sunilseries या vimalseries या सुधीर कोहली सीरीज़ के बारे में उतनी नहीं है, क्योंकि उसके लिए तो आपके पास वैसे ही उनकी Books हैं पढ़ने को। बट यदि आप पाठक जी के एक एक लेखक के लेखन को नहीं, एक लेखक के जीवन को जानना चाहते हैं, तो निस्संदेह मैं कहूँगा कि ये किताबें आप ज़रूर पढ़िए। आप उनको पढ़ने के शौकीन हैं तो निस्संदेह आप इन Books को ज़रूर ज़रूर लाइक करेंगे। और यदि आप नहीं, और अगर आप, हाँ, अगर आप क्राइम फिक्शन नहीं पढ़ते हैं, उनकी किताबें ज़रूर पढ़िए, आप क्राइम फिक्शन पढ़ना शुरू कर देंगे। ये मेरा, मेरी एक तरह की गारंटी है, क्योंकि मैं पर्सनली बहुत उनका बहुत बड़ा फ़ैन हूँ और बहुत से ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने उनके Books को बहुत बहुत पढ़ा है। तो उसके साथ साथ मैं ज़रूर आपको रिकमेंड करूँगा कि ये तीनों किताबें, उनकी ऑटोबायोग्राफी, आत्मकथा को आप सब ज़रूर पढ़िए। इसके साथ मैं आज का वीडियो समाप्त करूंगा, लेकिन पाठक जी एक बार फिर से आपको जन्मदिन की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपकी लंबी और स्वस्थ आयु की मैं कामना करता हूं। आप अपना जन्मदिन खूब अच्छे से मनाइए, खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।